कहते हैं कि प्रतीभा चमकती है, दमकती है, खिलती है, लेकिन उसे सही स्थान पे रखा जाए, सही जगह पे रखा जाए, सही समय पर रखा जाए, उसकी बाद उसकी खिलखिलाहट दमकती है, बोलती है आज हम एक ऐशे शक्स से मिलवाने वाले हैं जिसकी प्रतीभा इतनी चमकती हुई है फिर भी उसे न कोई मुकाम मिला न कोई मंजिल आखिर क्यूं यह यहाँ पे इतने अच्छे हूनर है इनमें बांसुरी बजाने वाले हैं उसको सुनाएंगे आप सभी के सामने और सुन कर कि आप लोग कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर रखिएगा कि आखिर कहां कमी आई जो वो अपने मंजल तक न पहुंच पाए और उन्हें कोई नहीं जानता है तो आखिर क्या चूक हुई सबसे पहले तो हम आपको अभी उनका धून सुनाते हैं इधर आईए थोरा स सद्राइए आप जो बजा रहें एक बर बजाके हमारे दर्शकों कुस्णाइए पright पारओat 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 पाराओ पारओat पारओat ते पारओat कि अञब पारओat सबसnt दी काеле अब ये कौन से गाना का धून है ये तो आप लोग बताईएगा कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजेगा और रिप्लाइग जरूर करिएगा कि ये कौन से गाना का धून है लेकिन हम चाहेंगे कैमरा मैंसे कि एक बार इनकी ड्रेस को दिखाईए फूल जूम करके इनकी ड्रेस को दिखाईए उपर से नीचे तक कि ये कैसे पहने हुए है और आखिर दो चार रुपया के लिए दस रुपया के लिए दुकाने दुकान अगर मांग रहे हैं लेकिन इतनी अच्छी प्रतिभा है तो फिर ये निखाणने में और निखरने में अब्दूल रहमान रजबूल रहमान अच्छा घर का है घर जिला फैजाबाद यानि कि आप यूपी के रहने वाले हैं तो आखिर इतना अच्छा धून बजाते हैं आप आपके हाथों में क्या है अच्छा मतलब आप दुकान से ऐसे करके पैसा लेते हैं और फिर उनको अपना धून सुनाते हैं ना और क्या चाहिए आपको कैसे करते हैं आपके घर वाले कहा रहते हैं तो देखिए वाकई में यह जो धून बज रहा है यह किसी न किसी गाना का धून है तो अब हमें तो नहीं समझ आ रहा है घर से बेघर हो गया है और दर भटक के भीक मांग रहे हैं पैसे मांग रहे हैं और अपनी प्रतीवा को दिखा रहे हैं लेकिन इनकी प्रतीवा किसी को नजर ना आई और हमें अच्छा लगा तो हम बस इनको अपने ख़वर के माधियम से अपने चैनल के माधियम से आप कर दो व mentions टो है बन्य बाई प्रत कर दो का भो भाफ नहले मुशनाओ नहले कर दो चलिए बाकी हम ज्यादा नहीं सुनाएंगे क्योंकि इनको ज्यादा परिशान नहीं करेंगे बाकी इनका धून सुनके आप सभी को कैसा लगा वह हमें कमेंट वाक्स में जरूर रिप्लाइ करिएगा आरें 24 नियुज आप देख रहे थे और मैं थी आपके साथ रंजिस्ट चांचिलिया